हालो दोस्तो राकेश UP भ्लोग में आपका स्वागत है। आज हम UP प्रयागराज के फाफामोच्हती में हैं। दोस्तो, फाफामोच्हती में गंगा नदी पर एक दिज़ का निर्मा कार किया जा रहा है। आज हम उसी ब्रीज का वियू करने चल रहा है। दोस्तो मेरट से प्रियाग राज के लिए गंगा एक्स्प्रेस हाइवे का निमा कार किया जा रहा है जो कि यह ब्रिज जब बनके तयार होगा तो प्रियाग वासियों के लिए काफी वादान साबित होगा यहाँ पर देखे कार चल रहा है आज संडे का दिन है इसलिए यहाँ पर वरकर्स आज बहुत कम है यहाँ पर देखे कितनी उचाई पर मिटीड आये गया है तथा जेसी बी के दारा यहाँ पर कार चल रहा है और जिफ्ट दाएं साइड देखे ब्रिज का निमा कार किया जा ब्रीज को इशी से जोड़ दिया जाएगा इस सामने का ब्रीज इधर ब्रीज आपको लगभग तयार हो गया है लेकिन इसके और आगे ब्रीज अभी कम्प्लेट नहीं है हम आगे चल कर पूरे ब्रीज का व्यू आपको दिखाएंगे यह पूरा कछार का छेत्र है यहां पर दिखिए कार अभी चल रहा है लगभग लगभग यहां पर यह जो ब्रीज है लगभग कम्प्लेट हो गया है लेकिन आगे जो है जहां पर मागंगा नदी है वहां पर अभी पूर रूप से कार नहीं हो पाया है इस ब्रीज के बन जाने के कारण जो प्रियाग राज में लगभग कुछ हर तक जो जाम लगता है उससे काफी छूट कारण मिल जाएगा और यह सीधे बेली सिकट के सीधे आपको लखनो या कहीं आओ जाना है बाहर बाहर आप जा सकते हैं इस दिखें मसीं के द्वारा एक यानी एक पिलर से दूसरे पर जो उपर साचा रखा गया है उसको जो है रखा जाता है इधर तो पिलर त्यार है लेकिन इसकी उपर अभी शाचा नहीं रखा गया है यानि उपर जो डाल की अलग से सांचा रखा गया है उसको रख दिया जाता है तो यह ब्रीच लगभग तयार हो जाता है यह दिखी कितने मूटे मूटे पिलर तयार है और कुछ पिलर अभी तयार किये जा रहे हैं मैं आपको बताया था कि जहां पर मागंगे का छेत्र है यहां पर अभी पिलर कुछ कम तयार है जिशको की बहुत तेजी के साथ कार चल रहा है यहां पर कुछ वर्कस इस ब्रीच पर कार के दो हैं भर्पूर लुहे की माता कप लोग किया जाता है हम आपको जिस जगह दिखा रहे हैं यह फाफा मौब से सीध है यह जब जिस त्यार हो जाएगा इस देखें इतनी मूटी मूटी सरीया रखी गई है और इधा ब्रीच त्यार किया जा रहा है अब हम जहां पर मागंगे जी हैं वहां पर आ गया है यह दिखिए मागंगे का जलस्तर आपको दिखाई दे रहा है और इसी मागंगे को पर ब्रीज तैयार किया गया है जिस्ट हमारे सामने मागंगा नदी यहां पर देखिए नौकाएं चल रही हैं इस पास से उस पार आने जाने के लिए नौका ही एक सहरा है दोस्तों यह ब्रीज बेली से मलाग राज हरिहा तक जब पूर रूप से बनकर तयार हो जाएगा तो प्रयागवास्यों के लिए तथा अन लोगों के लिए एक बादान साबित होगा और सहर में कम भीड़ होगी और सहर के किनारी किनारी लोग एक तरफ से दूसरे तरफ आ जा सकते हैं दोस्तों अगर इस ब्रीज के बिसे में जानकारी देने का मेरा तरीका पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक से यह सब्सक्राइब करिए तब तक